Hello everyone, welcome to class number 31 of the chapter PROGRAMMING USING C++. So आज के क्लास का हमारा डिस्कशन का टॉपिक है Array declaration. So last class में हमने डिस्कस किया था कि एरे क्या है। एरे एक डिराइव्ड डाटा टाइप है, जिस तरह के डाटा टाइप को यूज करके हम क्या कर सकते हैं, सिंगल वेरिएबल नेम यूज करके multiple number of same type of values store करके रख सकते हैं। ओके, सो आज हम डिस्कस करेंगे कि कैसे हम एक एरे को डिक्लेयर कर सकते हैं C plus plus program में। तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन। सो एक सिंपल एरे हमारे C plus plus program में डिक्लेयर करने का सिंटेक्स क्या है, data type, array name, then array size. So data type जो भी हम चाहते हैं, जिस तरह का एरे डिक्लेयर करना चाहते हैं उसी तरह का डाटा टाइप लेंगे। एरे का नेम अपने मर्जी से कुछ भी दे सकते हैं और उसका साइज हम उसी हिसाब से देंगे, हम जितना वैल्यूज सेम टाइप के जितने वैल्यूज हम स्टोर करके रखना चाहते हैं सिंगल वेरिएबल नेम यूज करके उसी हिसाब से साइज देंगे। तो मैंने यहाँ पे सपोज डिक्लेयर किया इंट एरे 5, मतलब ये एरे नेम है, इस पर्टिकुलर नेम को यूज करके मैं पांच ठो क्या कर सकता हूँ, सेम पांच ठो इंटीजर वैल्यू, पांच ठो अलग-अलग इंटीजर वैल्यूज क्या कर सकता हूँ, स्टोर करके रख सकता हूँ कंटिन्यूअस मेमोरी लोकेशन में सिंगल वेरिएबल नेम यूज करके। अगर मुझे पांच ठो इंटीजर वैल्यू स्टोर करके रखना होता तो उसके लिए मुझे पांच ठो अलग-अलग वेरिएबल्स लेने होते। तो पांच ठो अगर अलग-अलग वेरिएबल्स लेता तो मेरा प्रोग्राम और ज्यादा लेंदी लगता मुझे, और ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता। तो प्रोग्राम को इजियर करने के लिए सेम टाइप के मल्टीपल नंबर ऑफ वैल्यूज को स्टोर करके रखने के लिए हम यूज करते हैं एरे को। और एरे को हम डिक्लेयर कैसे कर सकते हैं, डिक्लेयर करने का सिंटेक्स क्या है, data type, array name, array size. Okay, तो एक एग्जांपल देखते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे एक एग्जांपल देख सकते हो, इंट मार्क 5 लिखा है, मतलब मार्क जो है वो है हमारे एरे वेरिएबल का नाम, जिस नेम को यूज करके हम क्या कर सकते हैं, पांच ठो इंटीजर वैल्यू स्टोर करके रख सकते हैं कंटिन्यूअस मेमोरी लोकेशन में। वही लिखा है, here we declared an array mark of floating of integer type. Integer type के पांच ठो वैल्यूज हम क्या कर सकते हैं, स्टोर करके रख सकते हैं। इस वेरिएबल नेम को यूज करके, मार्क वेरिएबल नेम को यूज करके हमारे मेमोरी लोकेशन, मेमोरी लोकेशन में कंटिन्यूअसली। ओके, तो ये एक चीज ध्यान रखना जरूरी है कि अगर एक बार हम एक एरे को डिक्लेयर कर लेते हैं तो फिर बाद में उस पर्टिकुलर एरे का ना ही साइज ना ही डाटा टाइप हम और चेंज कर सकते हैं डिक्लेयर करने के बाद। Okay, it's important to note that the size and the type of an array can not be changed once it is declared. एक बार अगर हम डिक्लेयर कर लेते हैं कोई भी एरे को, तो डिक्लेयर करने के बाद उस पर्टिकुलर एरे का साइज एंड टाइप हम चेंज और नहीं कर सकते। ओके, तो पता चला कैसे एरे को डिक्लेयर कर सकते हैं। एरे को डिक्लेयर करने का सिंटेक्स क्या है। एरे को डिक्लेयर करने के बाद सपोज उसमें हम कोई वैल्यू स्टोर किए हैं, तो वहां पे हर एक इंडिविजुअल एलिमेंट को, सपोज मैंने यहाँ पे डिक्लेयर किया है इंट मार्क फाइव तो वहाँ पे मैंने पाँच तो वैल्यू स्टोर किया है। तो हर एक वैल्यू को इंडिविजुअली एक्सेस करने के लिए हम क्या यूज़ कर सकते हैं? उसका index number index number use करके हम क्या कर सकते हैं? एक पर्टिकुलर एरे के हर एक एरे एलिमेंट को one by one individually access कर सकते हैं। वही लिखा है we can access elements और values of an array by using its indices मतलब एक पर्टिकुलर एरे का इंडेक्स नंबर यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं? हर एक एलिमेंट को इंडिविजुअली एक्सेस कर सकते हैं। ओके तो यहाँ पे इंडेक्स नंबर क्या है? एक पर्टिकुलर एरे में जितने भी एलिमेंट्स हैं, हर एक एलिमेंट्स का इंडेक्स नंबर क्या है? वो देखते हैं पहले। Suppose we have declared an array mark suppose हमने मार्क नाम का एक एरे वेरिएबल डिक्लेयर किया है in which we can store five integer element जहाँ पे हम पाँच तो इंटीजर एलिमेंट स्टोर करके रख सकते हैं। सो फ़र्स्ट एलिमेंट जो है वो कहाँ पे स्टोर होगा? मार्क ज़ीरो में। सेकंड जो वैल्यू है वो कहाँ पे स्टोर होगा? मार्क वन में। थर्ड वैल्यू मार्क टू में, फोर्थ वैल्यू मार्क थ्री में, फिफ्थ वैल्यू मार्क फोर में। तो यहाँ पे जो zero, one, two, three, four देख रहे हो, ये सारे एक एक इंडेक्स नंबर्स हैं। और इंडेक्स नंबर्स को ही यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, हर एक एलिमेंट को इंडिविजुअली एक्सेस कर सकते हैं एक पर्टिकुलर एरे में हम जितने भी एलिमेंट्स को स्टोर करके रखे हैं। ओके, उसके बाद देखते हैं कि how to initialize an array. Initialize means what? Initialize means giving the value to a particular variable for the first time. कोई भी एक पर्टिकुलर वेरिएबल को फ़र्स्ट टाइम अगर हम कोई वैल्यू प्रोवाइड करते हैं तो उसको बोलते हैं इनिशियलाइजेशन। सो एक एरे को हम कैसे इनिशियलाइज कर सकते हैं? जब हम एरे को डिक्लेयर करते हैं उसी वक्त ही हम एरे को इनिशियलाइज कर सकते हैं, जैसे कि एक नॉर्मल वेरिएबल को इनिशियलाइज करते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने डिक्लेयर किया इंट मार्क फाइव, वही डिक्लेयर करते वक्त वही पे ही मैंने क्या किया, पाँच ठो इंटीजर वैल्यू वहाँ पे प्रोवाइड कर दिया एरे को। तो यहाँ पे इसको हम बोल सकते हैं एरे इनिशियलाइजेशन। ओके, इस तरीके से एरे को इनिशियलाइज कर सकते हैं, या फिर इस तरीके से भी हम एरे को इनिशियलाइज कर सकते हैं। वहाँ पे अगर हम जिस वक्त डिक्लेयर कर रहे हैं उसी वक्त ही अगर एरे को इनिशियलाइज कर रहे हैं तो वहाँ पे हमें एरे की साइज़ प्रोवाइड करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि कंपाइलर ऑटोमेटिकली जान लेगा कि हमने वहाँ पे जबकि उसको पाँच ठो वैल्यू प्रोवाइड किया है तो इस पर्टिकुलर एरे वेरिएबल का साइज़ क्या है, फाइव। ओके, वही लिखा है, However, the compiler knows its size is 5 because we are initializing it with 5 elements. जबकि हमने इस पर्टिकुलर एरे को इनिशियलाइज किया है पाँच एलिमेंट या फिर पाँच वैल्यूज़ देके, तो वहाँ पे कंपाइलर ऑटोमेटिकली ये जान लेगा कि यहाँ पे इस पर्टिकुलर एरे वेरिएबल का साइज़ क्या है, फाइव है। ओके, तो जो वैल्यू हमने स्टोर किया 19, 12, 17, 13, 8, तो वो कैसे स्टोर होगा? कंटिजियस मेमोरी लोकेशन में स्टोर होके रहेगा। ओके, और फ़र्स्ट वैल्यू का इंडेक्स वैल्यू क्या होगा, जीरो, सेकंड का वन, थर्ड का टू, फोर्थ का थ्री, फिफ्थ का फोर। ओके, और हर एक इंडेक्स नंबर को यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, एक पर्टिकुलर एरे में जितने भी एलिमेंट्स हैं सारे एलिमेंट्स को individually one by one access कर सकते हैं। ओके, अभी हम देखेंगे कि how to change value of an array element. एक एरे एलिमेंट का वैल्यू हम कैसे चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे 19, 12, 17, 13, 8 ये सब क्या है, एक एक तरह के एरे एलिमेंट्स हैं। सो, हर एक एलिमेंट्स में से कोई भी एक पर्टिकुलर एलिमेंट के वैल्यू को हम कैसे चेंज कर सकते हैं एरे में। जैसे कि हमने पढ़ा कि एक पर्टिकुलर एरे में जितने भी एलिमेंट्स हैं सारे एलिमेंट्स को हम एक्सेस कैसे कर सकते हैं उसके इंडेक्स नंबर को यूज करके। तो यहाँ पे भी कोई भी एक पर्टिकुलर एरे एलिमेंट के वैल्यू को हम चेंज भी कैसे कर सकते हैं। चेंज करना मतलब क्या, एक्सेस ही कर रहे हैं, तो चेंज कैसे कर सकते हैं, वही इंडेक्स नंबर यूज करके। सपोज मुझे क्या करना है, यहाँ पे 17 की जगह पे मुझे चेंज करके करना है 11। तो इस 17 का इंडेक्स नंबर क्या है, इसका इंडेक्स नंबर है 0, इसका इंडेक्स नंबर है 1, इसका इंडेक्स नंबर है 2। तो 2 नंबर इंडेक्स में जो वैल्यू है, जो एलिमेंट है एरे में, उसको चेंज करके मुझे क्या करना है, 11 करना है। तो कैसे कर सकते हैं, array name, index number, new value. तो वहां पे वो क्या करेगा, पहले जो वैल्यू था उसको रिप्लेस करके उसके जगह पे नया वैल्यू उस पर्टिकुलर इंडेक्स नंबर में या फिर उस पर्टिकुलर मेमोरी लोकेशन में स्टोर करके रखेगा। ओके, पता चला कैसे एक पर्टिकुलर एरे एलिमेंट का वैल्यू हम चेंज कर सकते हैं। अभी आते हैं कि how can we accept input from the user and how can we provide output to the user of array element. एक एरे एलिमेंट के लिए यूजर से वैल्यू कैसे इनपुट ले सकते हैं, यूजर को एक एरे एलिमेंट का वैल्यू एज आउटपुट कैसे प्रोवाइड कर सकते हैं, उसके बारे में अभी हम डिस्कस करेंगे। Okay, we can accept the array elements value from the user in the following way. जैसे कि हम यूजर से कोई भी वैल्यू एज ए इनपुट लेते हैं, कैसे, by using cin statement, और यूजर को आउटपुट प्रोवाइड करते हैं किस तरह की स्टेटमेंट को यूज करके, सी आउट स्टेटमेंट। सिमिलरली एक पर्टिकुलर एरे का वैल्यू यूजर से हम एक्सेप्ट कर सकते हैं by using cin statement, और एक यूजर को आउटपुट हम प्रोवाइड कर सकते हैं by using cout statement. और एक चीज आपको हमेशा ध्यान रखना है, कभी भी एरे को यूज करके कुछ भी ऑपरेशन अगर हम परफॉर्म करते हैं, एरे के लिए यूजर से अगर हम इनपुट लेते हैं, यूजर को आउटपुट प्रोवाइड करते हैं, तो वहां पे हमें लूपिंग स्टेटमेंट को यूज करने की जरूरत है, क्योंकि यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, सिंगल वेरिएबल नेम को यूज करके multiple number of same type of value store कर रहे हैं। तो वहां पे मल्टीपल नंबर ऑफ वैल्यूज को एक्सेस करने के लिए, multiple number of values store करके रखने के लिए यहाँ पे हमें लूपिंग स्टेटमेंट की जरूरत होती है। तो चलिए आज के क्लास में हमने पहले डिस्कस किया कि हम कैसे एक एरे डिक्लेयर कर सकते हैं, डिक्लेयर करने के बाद उसमें स्टोर किया गया वैल्यू को कैसे उसके इंडेक्स नंबर के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं, इंडेक्स नंबर है क्या, उसके बाद एक पर्टिकुलर एरे को इनिशियलाइज कैसे कर सकते हैं, उसके बाद उसमें जो भी डाटा हमने स्टोर किया है उसको अगर चेंज करना चाहे कैसे चेंज कर सकते हैं। उसके बाद हमने ये देखा कि हम कैसे यूजर से इनपुट ले सकते हैं एरे एलिमेंट के लिए, या फिर यूजर को कैसे एक पर्टिकुलर एरे एलिमेंट को एज ए आउटपुट प्रोवाइड कर सकते हैं। तो चलिए इसका एक सिंपल एग्जांपल हम टर्बो सी प्लस प्लस सॉफ्टवेयर में प्रैक्टिस करके देखते हैं। ओके, तो जैसे कि कोई भी अगर आपको सी प्लस प्लस प्रोग्राम शुरू करना हो तो कोई भी सी प्लस प्लस प्रोग्राम हम शुरू करते हैं हैश इंक्लूड प्रीप्रोसेसर से और आईओ स्ट्रीम हेडर फाइल को प्रोग्राम के साथ लिंक करते हैं।
उसके बाद जबकि हम टर्बो सी प्लस प्लस में प्रोग्राम कर रहे हैं तो फिर से यूज़ करेंगे हैश इंक्लूड प्री प्रोसेसर को और कोनियो हेडर फ़ाइल को प्रोग्राम के साथ लिंक करेंगे। फिर हम यहाँ पे यूज़ करेंगे मेन फ़ंक्शन फिर मेन फ़ंक्शन को ओपन करेंगे। मेन फ़ंक्शन को ओपन करने के बाद सपोज़ यहाँ पे हम डिक्लेयर कर रहे हैं एक एरे इंटीजर एरे ओके जिसमें मुझे क्या करना है पाँच ठो वैल्यू स्टोर करके रखना है ओके तो यहाँ पे मैंने क्या किया, इतना डिक्लेयर कर लिया, एक एरे मैंने यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया। Array declare करने के बाद यहाँ पे हम यूज़ करेंगे C L R S C R function उसके बाद जबकि एरे को यूज़ करके हम ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं, उसके एलिमेंट को एक्सेस करना चाहेंगे तो यहाँ पे हमें और एक वेरिएबल चाहिए आई जबकि हम लूपिंग यूज़ करने वाले हैं यहाँ पे। ओके उसके बाद हमें क्या करना है यूज़र से एरे वेरिएबल के लिए यूज़र से इनपुट लेना है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा फॉर लूप यूज़ करना पड़ेगा। तो कोई भी एरे का इंडेक्स नंबर कहाँ से शुरू होता है ज़ीरो से so i equals to zero maximum हमें कितना तो वैल्यू स्टोर करना है फाइव मतलब ज़ीरो से अगर शुरू करेंगे तो पाँच तो वैल्यू कहाँ तक जाएगा फोर तक। I less than equals to four then i plus plus okay for loop को ओपन करेंगे ओपन करने के बाद वहाँ पे यूज़ करेंगे सी इन स्टेटमेंट और अलाउ करेंगे यूज़र को वैल्यू इनपुट करने के लिए। यूज़र जो भी वैल्यू इनपुट करेगा वो आके one by one contiguous memory location में स्टोर होके रहेगा। ओके उसके बाद फिर से यूज़ करेंगे फॉर लूप और वहाँ पे फिर से प्रोवाइड करेंगे वही same conditions same initializations i less than equals to four i plus plus तो वहाँ पे फ़र्स्ट टाइम हमने फॉर लूप यूज़ किया यूज़र से इनपुट लेने के लिए। हम यहाँ पे फिर से यूज़ करेंगे फॉर लूप स्टेटमेंट यहाँ पे सी आउट स्टेटमेंट को क्या करके यूज़ करके वन बाय वन सारे एलिमेंट्स को प्रिंट करने के लिए। तो मार्क जो वेरिएबल नेम है मार्क एरे वेरिएबल है, उसका वैल्यू मुझे प्रिंट करना है। तो यहाँ पे लिखेंगे मार्क आई जबकि नीचे नीचे अगर मुझे प्रिंट करना है तो यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं एंड एल मैनिपुलेटर और बैकस्लैश एन कैरेक्टर कांस्टेंट उसके बाद फॉर लूप को क्लोज करेंगे। उसके बाद यहाँ पे प्रोग्राम खत्म यूज़ करेंगे गेट सी एच फ़ंक्शन उसके बाद मेन फ़ंक्शन को क्लोज करेंगे। तो चलिए अब इसको कंपाइल करके देखते हैं। कोई भी एरर नहीं है, अब इसको रन करके देखते हैं। ओके 56 45 34 45 78 पाँच ठो integer value single variable name use करके मैंने यहाँ पे स्टोर किया। तो यहाँ पे नीचे देख सकते हो जो पाँच वैल्यू मैंने इनपुट किया वही पाँच वैल्यू मुझे नीचे वन बाय वन दिखा रहा है। 56, 45, 34, 45, 78 पता चला कि कैसे हम क्या कर सकते हैं यूज़र को अलाउ कर सकते हैं एक एरे में एलिमेंट्स को इनपुट करने के लिए या फिर उसमें इनपुट किया गया वैल्यू को कैसे हम एक्सेस कर सकते हैं बाय यूजिंग सी आउट स्टेटमेंट जिसके बारे में आज के क्लास में हमने डिस्कस किया। सो I think आज के क्लास में हमने जो भी टॉपिक्स के बारे में डिस्कस किया, आप लोगों को समझ आ चुका है। नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ऐसा और कुछ टॉपिक्स के बारे में। आज के लिए इतना ही। Thank you.